चौरानवे साल का बैंक छः साल के आने वाले प्रधानमंत्री ने खत्म कर दिया। कहते हैं कि देश का विकास करेंगे, जो देश की आज़ादी को पिछहत्तर साल हो गए, चौरानवे साल इस बैंक को हो गए, छः साल में सब कुछ धराशायी कर दिया इन लोगों ने।
इस बैंक का जवाब कौन देगा? क्या वित्त मंत्री देंगी? उन्होंने तो एक फतवा जाहिर कर दिया आरबीआई को, आरबीआई ने आदेश दे दिया कि हमें कोई मतलब नहीं है, हम तो एक, एक महीने पच्चीस हज़ार रुपये देंगे। बताइए आप प्रधानमंत्री जी, आपकी भी सैलरी आती है, क्या आपका खाता इसमें है? आप पच्चीस हज़ार में कैसा खर्चा चलाएंगे? आपका दस लाख का तो बूट आता है, दस लाख का सूट आता है, डेढ़ लाख की घड़ी आती है, पाँच लाख के चश्मे आते हैं। प्रधानमंत्री के घर जाकर के घेराव करेंगे, उनसे वन टू वन बात करने का बात करेंगे। हम कोई रेडियो पे बात नहीं करेंगे मन की बात, हम कोई तुम्हारा आठ बजे टेलीविजन नहीं सुनेंगे कि मैं आ रहा हूँ, मैं मन की बात करूँगा। आप आते हैं कहकर चले जाते हैं जैसे कोई तोता बोल के चला गया हो। देश की जनता इनके मुँह पर ऐसा तमाचा मारेगी कि ज़िंदगी में कभी ये ग्राम देश के प्रधानमंत्री छोड़िए, ग्राम प्रधान नहीं बन पाएंगे लोग। सैकड़ों लोगों के इस बैंक में खाते हैं, सुबह उनका फ़ोन आया कि ये हालात पैदा हो गए हैं, पैदा हो गए हैं कि हमको पैसा नहीं दिया जा रहा है।
जिस तरीके से पहले Yes Bank, फिर एक महाराष्ट्र का बैंक और अब जो है एक Lakshmi Vilas Bank, ऐसे में क्या कुछ कहना चाहते हैं? क्या लगातार लोग परेशान हो रहे हैं और जैसे खाते बंद कर दिए जा रहे हैं, पच्चीस हज़ार से ज़्यादा निकाल नहीं सकते आप लोग, ऐसे में आपकी क्या प्रतिक्रिया रहेगी?
देखिए, जब से बीजेपी सरकार सत्ता में आई है और अपनी मनमानी कर रही है, सरकारी संस्थाओं को बंद किया जा रहा है। लगभग ये नब्बे साल नब्बे साल से ज़्यादा पुराना बैंक है। इससे पहले भी Yes Bank था और महाराष्ट्र के कई अन्य बैंक थे जिनको मर्ज किया गया, जिनको जो है आ, उनके ग्राहकों को परेशान किया गया। मैं एक बात पूछना चाहता हूँ कि जो पच्चीस हज़ार रुपये का फरमान जारी हुआ है आरबीआई से, आरबीआई ये जांच पहले क्यों नहीं करती? बड़े बड़े उद्योग टाटा, अंबानी, मेहुल चौकसी, मित्तल जैसे, विजय माल्या जैसे लोग पैसे लेकर भग जाते हैं, जिनका बोझ बैंकों पे आता है और बैंक लास्ट में जो है अपना वो दिवालिया घोषित हो जाते हैं, उसका बोझ हम आम जनता पे पड़ता है। अब इन्होंने कह दिया कि पच्चीस हज़ार रुपया सिर्फ आपको मिलेगा एक महीने के लिए। कोई भी परिवार खर्चा पच्चीस हज़ार में नहीं चलता। ये लोग आम जनता को मार रहे हैं, मरने पर मजबूर कर रहे हैं। हम लोग आत्महत्या करने का कगार पे हैं। अगर मेरे घर में शादी है और शादी पच्चीस तारीख की है, शादी चालू हो गए हैं, तो क्या पच्चीस हज़ार में कोई शादी होगी? जो लोग जो अस्पताल में भर्ती हैं, जो खाते इस इस बैंक में हैं, क्या जिनका बिल पाँच पाँच छः छः लाख का बिल अस्पताल का है, क्या पच्चीस हज़ार में कोई अस्पताल मारने का काम करेगा? कॉलेज खुल गए हैं, फीस ली जा रही है, लास्ट समय चल रहा है, जिन कॉलेजों की फीस ढाई ढाई पाँच पाँच लाख रुपए फीस है, या फिर जो डीपी में अमेठी में बच्चे पढ़ रहे हैं उनकी पचास पचास हज़ार फीस है पर मंथ की, वो हम कहाँ से पे, पे करेंगे? इसका मतलब ये है कि अपने गहने बेचें, अपनी ज़मीन बेचें। यहाँ सरकार जो है ऐसे निर्णय लेकर के हमको जो है आत्महत्या करने पे मजबूर कर रही है। मैं युवा शक्ति का पदाधिकारी हूँ, मेरे सैकड़ों लोगों के इस बैंक में खाते हैं। सुबह उनका फ़ोन आया कि ये हालात पैदा हो गए हैं, पैदा हो गए हैं कि हमको पैसा नहीं दिया जा रहा है। तो आखिर ये कब तक चलेगा? इसका सीधा सीधा जो है जो आज हमारे साथ हो रहा गलत काम हो रहा है, जो हमारे साथ रणनीति गलत की वो सगला नरेंद्र मोदी जी को से जाता है। क्या यही है, मैं देश नहीं बिकने दूंगा, मैं देश नहीं झुकने दूंगा? जितनी संस्थाएं दो, जितनी संस्थाएं, चाहे वो बैंक हो, रेलवे हो, निजीकरण हो, 2014 के बाद और 2020 से छः साल में हुआ है, आज तक कभी इतिहास में ऐसा नहीं हुआ। इतनी मंदी, इतनी जीडीपी कभी नहीं गिरी, इतने देश के हालात कभी नहीं हुए, देश इतनी भुखमरी में कभी नहीं आया। इन लोगों ने अपने निजी स्वार्थ के लिए विधायक, एमपी, एमएलए तो इन्हें, इन्हें, इन्हें खरीदना मंजूर है, लेकिन जहाँ से आम जनता को लाभ मिलता है, बैंक हैं, बिजली के बिल हैं, स्वास्थ्य है, मेडिकल हैं, सरकारी कॉलेज हैं, वहाँ कोई लाभ पहुँचाने का काम नहीं किया। आज इसी कारण ये बैंक कंगाली के कगार पर है। और इस बैंक का बोझ किस पे जाएगा? हम आम लोगों पर। आज भी एक आदमी हमें ऐसा बता दीजिए, अडानी, अंबानी, टाटा, जो बड़े बड़े उद्योगपति हैं, जो टॉप टेन के शुमार में है पूरे विश्व में, जो भारत से ताल्लुकात रखते हैं, जो भारत की जो है अमीर परिवार फैमिली में आते हैं, एक भी आदमी नोट नोटबंदी में लाइन में लगा हो, एक भी किसी उस रिच फैमिली के आदमी ने आत्महत्या की हो, कि कोई भी आदमी बैंक में ऐसे खाते में हो, ये हालात ऐसे पैदा हो गए हैं कि आम जनता को मारा जा रहा है। और यहाँ के वित्त मंत्री ऐसे हैं, ऐसा बजट पास करते हैं। अब एक बात बताइए, किसी का पचास लाख रुपए इस खाते में हो, किसी एक व्यक्ति का या मेरा ही हो सपोज करो, और इन्होंने कह दिया कि अगर कोई बैंक भगता है तो हम पाँच लाख तक की जिम्मेदारी है, लेकिन उस पचास लाख का इंटरेस्ट तो बैंक लेता है, बैंक सरकार को देता है, उसकी जिम्मेदारी कौन लेगा? तो ये बड़ा दुर्भाग्य की बात है।
मेरा अगला सवाल भी आपसे वही होने वाला था कि जैसे कि निर्मला सीतारमन कहती कि मैं प्याज नहीं खाती हूँ तो प्याज के रेट से मेरा कोई ताल्लुक नहीं है, तो कहीं ऐसा तो नहीं लग रहा कि वो ट्वीट कर देंगे कि लक्ष्मी बैंक में मेरा अकाउंट नहीं है तो मेरा ऐसे कोई ताल्लुक नहीं है?
देखो, जो हमारे देश के वित्त मंत्री हैं रीता जी हैं, मैं तो उनसे उनसे एक बात कहता हूँ, वो प्या, प्याज खाना बंद कर देती हैं तो प्याज से मतलब नहीं है। कल को अगर कल को वो ये कह दें कि मेरा बैंक से मतलब नहीं है, कल को कह दें कि मैं जीत कर आई हूँ, मेरा वोट से मतलब नहीं है, आप दो मत दो, तो इसका मतलब है कि आप जो जिन महापुरुषों ने सुखदेव, भगत सिंह, राजगुरु, सरदार भाई भाई पटेल, डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी ने जो शहादत दी इस देश को आज़ाद कराने के लिए, इस देश को सोने की चिड़िया बनाने के लिए, इनको इनसे कोई मतलब नहीं है। आप खाओ ना खाओ, ये कौन सा तरीका हो गया? आप तो पंद्रह, आर्टिकल पंद्रह, पंद्रह का जो है उल्लंघन कर रहे हैं कि आपका जो मन करेगा करेंगे ना, बाकी कोई जनता का मतलब नहीं है। अगर आपका बैंक में खाता नहीं तो हमें किससे मतलब क्या? हम वोट देते हैं, हम हम टैक्स पे करते हैं, हम इनकम टैक्स भरते हैं, हम पानी टैक्स भरते हैं, हम हाउस टैक्स भरते हैं, हमारा मतलब है आप खाओ मत खाओ, हम उससे मतलब नहीं है। इस बैंक का जवाब कौन देगा? क्या वित्त मंत्री देंगी? उन्होंने तो एक फतवा जाहिर कर दिया आरबीआई को, आरबीआई ने आदेश दे दिया कि हमें कोई मतलब नहीं है, हम तो एक, एक महीने पच्चीस हज़ार रुपये देंगे। ये कौन सी बात हो गई? जब अगर ये लोग इन रणनीतियों को चेंज नहीं करते हैं तो देश की जनता इनके मुंह पे ऐसा तमाचा मारेगी कि ज़िंदगी में कभी ये ग्राम देश के प्रधानमंत्री छोड़िए, ग्राम प्रधान नहीं बन पाएंगे ये लोग।
हमारे आ, सर कुछ कहना चाहेंगे जिस तरीके से हालात अब देश में बनते जा रहे हैं, तमाम बैंक, कोई एक बैंक नहीं, मैं किसी का नाम नहीं ले रहा हूँ, लेकिन तमाम बैंक जो है कहीं ना कहीं उनका स्तर गिरा है, ऐसे में क्या आपकी प्रतिक्रिया रहेगी?
इस देश के अंदर आर्थिक तंगी नहीं है, आर्थिक तंगी के साथ साथ इस देश के अंदर भूख भूखमरी भी आने वाली है। जैसे देश के हालात नज़र आ रहे हैं, पैसे आदमी इकट्ठे करता है, बैंक में डाल देता है, करंट खाता खुलता है पच्चीस हज़ार रुपये से, मगर ये कहते हैं कि इसमें से तो आप एक महीने के अंदर पच्चीस हज़ार रुपये निकाल पाएंगे, इससे ज़्यादा नहीं निकाल पाएंगे। तो इस देश के अंदर जो नरेंद्र मोदी जी करने जा रहे हैं वो बिल्कुल हालात ख़राब करने जा रहे हैं। और ये सवा सौ करोड़ जनता आने वाले चुनाव में या आने वाले समय में ऐसा ना हो कि रोड पर हो और इन्हें अपने यहाँ से विदेश को भागना पड़े।
देखिए, बैंक में हमने पैसे जमा करे, किस लिए करे? कि हमारे घर में चोरी ना हो, डकैती ना हो, कोई हम पे हमला ना करे। अब जब बैंक ही भाग जाएंगे तो हम पैसा कहाँ रखें? घर में पैसा रखें, income tax, sale tax, ED, CBI के छापे लगते हैं। बैंक में रखें तो बैंक वाले भाग जाते हैं। तो आखिर हम अपनी जो मेहनत की कमाई है, जो हम जो हम दिन रात मेहनत करते हैं, हम अपने हमारा समाज जो है, हमारा देश जो है, दिन रात काम करके पैसा कहाँ लेकर जाए, तो ये सोचना पड़ेगा। घर पे रखें तो गुंडे बदमाश डकैती पड़े, उसके बाद में सरकारी संस्थाएं हमको परेशान करें, CBI, ED, income tax, sale tax. Bank में रखें तो बैंक भाग जाएं। तो आखिर ये आम जनता को क्यों मारा जा रहा है?
सर, एक एक दो जेन्युइन सवाल है, जैसे कि तमाम चीज़ों को निजीकरण किया जा रहा है। पहले प्लेन को बेचा गया, अब रेलवे बेचा गया है, अब बैंकों की स्थिति बुरी है। ऐसे में अब आप लोगों का अगला कदम क्या होगा, अगली रणनीति क्या रहेगी?
देखिए, हमने पहले भी कहा है, हम लोग सभी विपक्षी दल और जो सामाजिक संगठन चल रहे हैं उनसे हमारा आग्रह है कि एक दिन निश्चिंत करके युवा दल तो करेगा कर, करेगा ही कि हम लोग प्रधानमंत्री के घर जाकर के घेराव करेंगे, उनसे वन टू वन बात करने का बात करेंगे। हम कोई रेडियो पे बात नहीं करेंगे मन की बात, हम कोई तुम्हारा आठ बजे टेलीविज़न नहीं सुनेंगे कि मैं आ रहा हूँ, मैं मन की बात करूँगा। आप आते हैं कहकर चले जाते हैं जैसे कोई तोता बोल के चला गया हो। तो हम उस आरएसएस के तोते से बात नहीं करेंगे, हम तो उस देश के संवैधानिक पद से बात करेंगे, प्रधानमंत्री से, जो हमसे रूबरू आंख में आंख डाल के बात करे। बताइए आप प्रधानमंत्री जी, आपकी भी सैलरी आती है कि आपका खाता इसमें है, आप पच्चीस हज़ार में कैसा खर्चा चलाएंगे? आपका दस लाख का तो बूट आता है, दस लाख का सूट आता है, डेढ़ लाख की घड़ी आती है, पाँच लाख के चश्मे आते हैं, कहाँ से आते हैं वो लोग? आप अपने संवैधानिक पद का दुरुपयोग कर रहे हैं, आम जनता को आपने मरने छोड़ दिया है। आप लच्छेदार भाषण देकर चुनाव में जनता को मूर्ख बना लेते हैं। जब जनता की पीड़ पीड़ा होती है तो आप हमारे बीच में नहीं आते। जो आपके गुजरात से लोग आते हैं, जो आपके मित्र हैं, जो वो लोग पैसे ले लेके भगे हैं, उसका बोझ आपने आप जनता पे घेर दिया है। ये जनता अभी कभी आपको माफ़ नहीं करेगी। आप सत्ता में रह करके हम पे कितनी मनमानी कर लें, लेकिन एक दिन सत्ता आपको जब सत्ता से आपको निकाल के बाहर फेंकेगी तो आपको एहसास होगा कि आपने कितना गुनाह किया इस जनता के साथ, कितना छल किया जनता के साथ, सवा सौ करोड़ जनता के साथ।
एक आखिरी सवाल, छः साल के करियर में pm modi को कैसे देखते हैं?
छः साल के करियर में अगर कहीं कोई सर्वे करा लीजिए, मेरी तरफ से तो जीरो। इस देश का प्रधानमंत्री ऐसा पहली बार आया है कि एक 28 साल का नौजवान साथी प्रधान को अगर 10 में से कोई नंबर देने हो तो जीरो। सबसे ज़्यादा हत्याएं हुई, सबसे ज़्यादा बलात्कार हुए, सबसे ज़्यादा लूट हुई, सबसे ज़्यादा किसानों ने आत्महत्या की, सबसे ज़्यादा संस्थाएं बंद हुई, सबसे ज़्यादा बेरोजगारी आई, सबसे ज़्यादा जो है स्वास्थ्य बिगड़ा देश का, सबसे ज़्यादा रोजगार छूटा, सबसे ज़्यादा जो है हमारे पास तंगी आई। तो इसका सगला श्रेय बात देश के जो ये कहते हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जाता है, सबसे बेकार प्रधानमंत्री।
सर, कितना नंबर आप दे पाएंगे अगर छः साल के करियर में
अगर नंबर की बात आती है तो नंबर उस आदमी को दिया जाता है जो जो लिखा पढ़ा हो। अनपढ़ आदमी को नंबर नहीं दिया जाता। नंबर देने का क्या सवाल है इसमें? नंबर आप ये बताइए कि नंबर का कौन सा काम क्या है जो नंबर दिया जाए? अगर विकास हुआ है तो गुजरात के लोगों का हुआ है, और जनता लूटी है तो पूरे भारत की लूटी है। अगर बैंक गया है तो भारत के लोगों के, जिन लोगों का पैसा इसमें जमा है, क्या उन लोगों को गुजरात के लोग पैसे वापसी दे पाएंगे? इसमें नंबर का सवाल नहीं होता। मैं तो अगर मेरे से कोई नंबर पूछेगा तो मैं तो दस में से जीरो नंबर दूंगा, क्योंकि चौरानवे साल का बैंक छः साल के आने वाले प्रधानमंत्री ने ख़त्म कर दिया।
और गुजरात के भी
कहते हैं कि देश का विकास करेंगे, जो देश की आज़ादी को पिछहत्तर साल हो गए, चौरानवे साल इस बैंक को हो गए, छः साल में सब कुछ धराशायी कर दिया इन लोगों ने।
देखिए, गुजरात के भी कुछ लोगों का विकास हुआ है, जो इनके परिवार से, जो इनके रिश्तेदार हैं। विकास हुआ है amit shah के लड़के का, कि वो कंपनी जो मात्र 16 करोड़ की थी, आज वो सोलह हज़ार करोड़ की बन गई। वो विकास हुआ है तो अडानी ग्रुप का हुआ है, जो गुजरात में लुटिया भर का एक ग्रुप और आज पूरे भारत में काम कर रहा है। विकास हुआ है तो अंबानी परिवार का हुआ है, जो आज से छः साल पहले चार लाख करोड़ का नहीं था, आज वो बारह लाख करोड़ का जो है पास हो गया, टर्न ओवर हो गया है। तो गुजरात हुआ है मोदी के रिश्तेदारों का, जो उनकी पीठ थपथपा कर ये कहते हैं कि आप लोग जो है आगे बढ़िए और देश को बेचिए। तो अगर विकास हुआ है तो मात्र नरेंद्र मोदी के उन M P M L O का हुआ है जो इनके कहने पर देश को बेचने का काम कर रहे हैं। यही नारा था, मैं देश नहीं बिकने दूंगा, मैं देश नहीं झुकने दूंगा। कौन से नारे की बात आप कर रहे हैं? सबका साथ सबका विकास कर तो दिया आपने विजय का, इसका लक्ष्मी बैंक का विनाश, ये विनाश की कगार पे खड़ा है देश आज। तो मेरी सवा सौ करोड़ की जनता से हाथ जोड़ के निवेदन है, इस देश को बचाना है तो वर्तमान सरकार के उन लोगों को हटाइए जो देश को बेचने पे लगातार लगे हुए हैं। एक महीना होता नहीं है, चौबीस घंटे बीतते नहीं है, कोई ना कोई ऐसा निर्णय, ऐसा डिसीजन आ जाता है जो बार बार देश की जनता के दिल के घाव करता है, घाव।